इसका एंड बहुत ब्यूटिफुल है तो अंतक जरूर देखेगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको अच्छा लगता है तो ब्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे इसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है अब बिना किसी दरीक है इस मुवी को एक्स्प्लिंग करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारे मेन क्यारेक्टर मार्टिन और गाबी ये दोनों हमें दिखाये जाते है इनकी लाइफस्टाइल में ये डेटिंग एप पर स्वाइब कर रहे थे जो भी इने अच्छा लगता है इनके साथ वो इंटिमेट हो जाते है मार्टिन एक हॉस्पिटल में फार्मसिस्ट है उसके एक कलिक है जिसका नाम है जोना जोना अपना हायर एजूकेशन करने के लिए अब यहाँ से जाने वाली थी उसे हैती है आज मेरा लास्टे है मेरे साथ पार्टि में चलो मार्टिन इस पर ज़रा सोचता है फिर उसे कुछ और काम थे तो उसने मना कर दिया यहाँ पर उसने जोना को भी नोटिस किया पर फिर भी वो अपनी डेटिंग एप पर स्वाइप करने लग गया पैरलल में हम गावी को देखते है जो एक फिजियो थेरिपिस्ट है यह दोनों आज भी स्वाइप करकर अपने लिए डेट ढून लेते हैं डेट पर जाने से पहले मार्टिन अपने फ्रेंड्स के साथ था उसमें से एक फ्रेंड ने मार्टिन के एक्स वाइफ के बारे में बात करना स्टार्ट कर दिया कह रहा था कि मार्टिन का एक टाइप है मार्टिन अपनी एक्स वाइफ को लेकर बहुत ही जादा सेंसिटिव है उसे इसके बारे में बात करना थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता तो अपने फ्रेंज को छोड़ कर वो चला जाता है वो अपनी डेट से मिला और बहुत सारी बात है उसने किये पैरलल में गैबी भी अपनी डेट से मिलती है उसके साथ उसके घर पर चली गए ये दोनों इंटिमेट तो हुए पर गैबी साटिसफाइड नहीं थी वो ऐसे घर पर आ गए मार्टिन भी अपनी डेट को घर लेकर जाता है पर उस ज़रा बीमार लग रही थी वो लटकी कहती है कि मैंने ज़रा ज़्यादा ही पेस ले लिये मार्टिन उसके लिए वरिड हो गया वो सिर्फ उसका खैल रखता है और ये डेट ही खतम होके अब तक ज़्यादा रात नहीं हुई थी और मार्टिन और गैबी ये दोनों आज रात अकिले थे इन्होंने फिर से अपना डेटिंग एप खोला और स्वाइब करना स्टार्ट किया दोने एक दूसरे को इंट्रेस्टिंग लगे तो उनका प्रोफाल भी मैच हो गया मार्टिन गैबी को मैसेज करता है कहता है मैं खुछ भी सिरियस नहीं चाहता है विदाउट स्ट्रेंग्स वो उसके साथ इंटिमेट होना चाहता है कैबी भी यही चाहती थी तो यह दोनों बार में मिले मार्टिन कहता है हम मेरे घर जा सकते है पर गैबी उसके साथ पहले ड्रिंक करना चाहती थी मार्टिन इस डेटिंग आप के वारे में उसे बात करता है, क्याता है कभी-कभी लगता है कि मुझे एक्स्प्लाइट किया जा रहा है, सिर्फ उसके लुक्स को देखकर लड़के उसे स्वाइप राइट करती है, कोई भी उसे एक्चुन में नहीं जानता, फिर भी ये नेड को एक्स्प्लोर करती रहती है, मार्टिन अपने करियर को लेका जादा सैटिसफाइड नहीं था, उसे लगता है कि वो एक जगा पर स्टक है, रहा से निकलने के लिए वो कुछ करने भी नहीं वाला, ऐसे बहुत सारी बाते इन्होंने की, फिर डांस किया, बार में कुछ ग बगा था, इनकी डेट यहीं खतम हो जाएगी, और मार्टिन उसे डिनर के लिए पूछता है, यह दोनों और भी टाइम एक साथ गुजारते है, मार्टिन और गैबी इन दोनों की फ्यूजर में बच्चे चाहिए, पर गैबी इसके लिए शादी नहीं करना चाहती है, इनक तुम्हाही एलिमे सेशल बनाओंगा, तुम्हाहे अच्छे लगेंगे, जैबी को कभी भी पसंद नहीं आते थे, पर आज उसे अच्छा लगा, वो मार्टिन से पूछती है, इसे स्पेशल क्या है, मार्टिन की जहता है, बहुती छोटी-छोटी चीज़े होती है, पर उ बहुत मज्य की है गैवी फिर अगली सुभाई अपने जॉब पर जाती है यह दोनों फ्रिक्वेंटली एक दूसरे से मिलने लग गए इनका एक साथ रहना यह बहुत इंपोर्टन था तो मार्टिन गैवी से उसके घर में मुविन करने के लिए पूछ लेता है यह सब बहुत फास था पर गैवी को इससे कुछ भी फरग नहीं पड़ा इसके लिए वहाँ कही देती है इसके बाद यह मूविस देखते थे अलग-अलग जगा पर जाते थे एक दूसरे के साथ बहुत ही प्यूटिवल सा टाइम बिताते थे एक दिन मार्टिन गैवी को अपने बेस्फ गया हूँ इसके जी अगले दिन मार्टिन गैवी को अपने बेरन से मिलवाने के लिए लेकर जाता गैवी और मार्टिन के फादर मिलकर कुक कर रहे थें क्या फादर से गैवी को पता चला कि मार्टीन की मदर को डाइमेंशिया है उसे कोई भी चीज़े सही सी याद नहीं गैबी के लिए सफ्राइस था, मार्टीन को यह जीज उसे बतानी चाहिए थी, घर में गैबी ने नोटिस किया, कि मार्टीन की बजबन में उसकी सिस्टर के साथ फोटोज है, मार्टीन ने अपनी सिस्टर के बारे में कभी भी उससे बात नहीं की थी, ये सब जब lunch कर रहे थे तो मार्टिन की मदर मार्टिन की ex-wife के बारे में बुशती है ये सब कुछ Gabby के लिए बहुत ही uncomfortable था वो मार्टिन से बुशती है तो कहता है घर जाकर हम बात करेंगे घर आने उपर वो बहुत गुसा थी कहती है तुमने अपनी sister के बारे में अपनी mother के बारे मुझसे बात क्यों ने किये मैं तुमारी girlfriend हूँ तुम मुझे सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए मार्टिन कहता है ये सब मेरा past है तुम इससे बारे में जानना क्यों है Gabby उसे irritate कर रही थी मार्टिन हार मान कर बता देता है उसकी sister की एक car accident में date हुई थी इसके बाद उसकी family पहले जैसे कभी भी नहीं रही ये उसके लिए बहुत ही sensitive topic था और फिर भी उसे बात करनी पड़ी इस पर वो Gabby बर भी गुसा था इसके बाद नेक सीन में मार्टिन अमने best friend के साथ था उसका best friend उसे पुछता है क्या तुम Gabby से प्यार करते हो मार्टिन कहता है कि हाँ उसने मार्टिन से कहा तुमारी ex girlfriend को baby हुआ है मार्टिन और उसकी ex girlfriend इनका breakup हुए 10 साल हो चुके है पर फिर भी उस पर believe नहीं कर पाता Gabby जब काम पर थी तो उसके यहाँ एक patient आया वो Gabby को पहजानता है क्योंकि उससे के बार में वो हमेशा आया करती है उससे नहीं पता था कि वो यहाँ काम करती है तो उसे देखकर वो बहुत surprise था उसके डॉक्टर के साथ appointment वेगरा हो गई तो फिर से Gabby से मिला उसे कहता है आज रात मेरे यहाँ party है अगर Gabby इस party में आई तो एक celebrity से उसे वो मिलवाएगा वो Gabby से यहता है कि आज मैं यह आया तो मुझे लगता है यह मैं सिर्फ तुमारे लिए आया हू उसे वो बहुत पसन आई थी मार्टिन की कली जो higher education के लिए चली गई थी वो ज़रा कुछ काम से फिर से वापस आई वो आज उसे कहती है कि आज तुमें मेरे साथ party में चलना ही पड़ेगा वो उसे मना नहीं कर पाया वो इस बारे में गैवी को मैसेज करता है गैवी ने भी decide किया कि वो उस party में जाएगी यह दोनों party में गए और किसे और के साथ intimate हो गए गैवी ने मार्टिन पर cheat किया तो उसे बहुत बुरा लग रहा था वो उसके पास है रोकरों से सब कुछ सच बता लेती है मार्टिन कहता है कि मैंने भी तुम पर cheat किया यह दोनों एक दुसरे से sorry कहते है इनको अपनी relationship नहीं तोड़नी थी तो decide किया एक therapist के पास जाएंगे अपनी relationship पर काम करेंगे जो एक दुसरे के साथ महसूस करते है यह कभे भी किसी के साथ भी नहीं किया therapist नहीं से separate separation किया वो मार्टिन से बोचता है तुमने cheat क्यों किया था वो गहता है मुझे life में कुछ exciting चाहिए था यहीं answer Gabby का भी था therapist इन दोनों से बात करता है कहता है तुम दोनों को एक दुसरे के साथ honest रहना चाहिए छोटी छोटी चीजों को लेकर try करो इससे तुमारे relationship बहुत powerful होगी इन दोनों ने फिर बात की फिर first time में किसके साथ intimate होए थे मार्टिन को एक बात खाये जा रहे थे वहता है जब में छोटा था तो अपनी sister को shower में देखता था उसे लगता है कि गैवी को अगर ये बात पता चली तो उसे monster समझेगी गैवी कहती है ये तो बहुत ही normal है छोटी बच्चों को curiosity होती है इसी वेज़े से ये सब वो करते है एक दुसरे के secrets जानने के बाद एक दुसरे से और भी ज़ादा comfortable होके आज जब ये intimate हुए तो इसमें कुछ अलगी passion था ये दोनों फिर मिलकर decide करते एक दुसरे से कभी भी जूट नहीं कहेंगे अगर उन्हें कोई और अच्छा लगता है तो उसके साथ वो intimate हो सकते और by the end of the day ये एक के relationship में हैना चाते इसी तरीके की open relationship अब ये try करने वाले है एक दिन ये दोनों एक party में गए मार्टिन को एक लड़की अच्छी लगी थी तो गैबी कहती है तुम जाओ और उसके साथ बात करो मैं तुम दोनों को देखती रहूंगी इसी party में गैबी लैरी से मिलती है लैरी एक middle age का millionaire है गैबी को उसे बात करकर hangout करकर अच्छा लगा party खतम हो जाने के बार गैबी और मार्टिन ये दोनों एक साथ घर गए गैबी उससे खहती है कि मैं चाहती हूँ तुम मेरे सामने lap dance लो कैबी जब किसी और date परोगी तुम मार्टिन उससे नज़र रगना जाता था ये भी वो try करते है ये सब चीज़े करने की वज़े से एक दुसरे से और भी attracted हो गए थे एक दिने दोनों एक लड़की को भी घर पर लेकर आए उसके साथ intimate हो गए इनकी जिस तरह की relationship है इसे relationship को लेकर एक author ने book लिखा था वो इस author से गयते है कि हमारे relationship strong हो रही है author उन से गयती है जो भी आप कर रहे हो या आपकी relationship के लिए सिर्फ एक step है इसी तरीके से वो continue नहीं कर सकते इस बात को इन दोनों ने seriously नहीं लिया लेरी ने गयबी को अपनी board पर invite किया था तो वहाँ वो चली जाती है लेरी गयबी से बोचता है तुम्हारा boyfriend है पर फिर भे तुम यहाँ हो गयबी अपनी relationship के वारे में उसे explain करती है लेरी कहता है कि यह चीज़ work नहीं करेगी हर एक relationship एक transaction होती है फाइनली इस world में आदमी अकेला ही होता है सिर्फ थोड़े time के लिए company ढूनता रहता है इसी वज़े सो गयबी के साथ time spend करना चाहता था इसके parallel में मार्टिन अपने friend की साथ था उसका friend उसे बुचता है या इन सब चीज़ों से तुम्हें कोई problem नहीं मार्टिन कहता है गयबी किसी और से satisfied नहीं होती फाइनली वो मेरे पास ही आ जाती है इसी वज़े से उसे कोई भी problem नहीं है मार्टिन आज कल ज़रा tension में था एक दिन वो बार में गया तो उसके गयबी की friend की friend जिसका नाम में Blake ये उसे वहा मिली ये उसके साथ वेट कर drink करने लग जाती है वो उससे कहती है तुम कोई ना कोई चीज को लेकर tension में हो मुझे बता डालो मार्टिन को नहीं बताना था पर फिर भी उसके force की वज़े से वो बता देता है वो कहता है कि मुझे अभी भी पता चला मेरी girlfriend को baby हुआ है वो जब relationship में थे तबे भी उसकी girlfriend pregnant थी उसका miscarriage हो गया उस वक्त उससे सही से बात नहीं कर पाया उसे वज़े से relationship तूट गई उससे लगता था कि वो हमेशा उसके लिए है पर उसकी girlfriend life में सही तरीके से move on कर चुकी है तो अफसेट था Blake realize करती है कि Martin को यह सब बाते Gabby को बतानी चाहिए वो uncomfortable होकर यहाँ से चली गई Martin इन सब बातों से बहुत disturb हो गया था वो रात में Gabby के पास आया उससे बात करना चाहता था पर Gabby बहुत थक चुकी थी वो रात में अपने ex-girlfriend की सब photos उसकी videos देखता रहता है इसके बात Gabby फिर से Larry के साथ date पर की आज राते दोनों intimate हो गए थे अगली सुबा जब मार्टिन को पता चला तो इस बात से वो jealous था अगली सी जब Gabby अपने friend से मिली तो उससे पता चला मार्टिन और Blake ये दोने एक दुसरे से बात कर रहे थे मार्टिन ने उसे जो जो कहा था इस सब कुछ Gabby को पता चल गया वो इस बात से बहुत गुसा हो गए वो मार्टिन का laptop चेक करती है यहाँ उसे पता चला कि मार्टिन अपने ex-girlfriend को email लिख रहा था मार्टिन की घर आने पर इस बात से इन दोने बहुत बड़ा जगड़ा हो गया वो इसे गयती तुम ऐसा कर कैसे सकते हो मार्टिन कहता है तुम में लैरी को डेट कर रही हो लैरी ने Gabby को एक निकलेज दिया था इसके बारे मार्टिन को पता नहीं था अब उसे पता है तुमने इसके बारे भी मुझे नहीं पता है Gabby चाहती थी कि उससे बात करे वो मार्टिन कहता है मैंने कोशिश की थी इन दोनोंने एक दुसरे से बहुत बुरी बाती की Gabby घर छोड़कर लैरी के साथ रहने लग जाती है एक दिन मार्टिन अपने फ्रेंड के साथ था तो कहता है relationship इस तरीके से नहीं होती जब भी तुमें लगता है तो break up कर लेते हो किसे और को date करने लग जाते हो जब आप किसी से प्यार करते हो तो relationship को लेकर work करना पड़ता है आप में fights होगी पर फिर भी आपको उस person के साथ ही रहना है इस तरीके से अगर तुम give up करते रहे तो कोई भी relationship successful नहीं होगी लैरी के friend ने एक बार अपनी grandfather से पुचा था इस successful marriage क्या होता है grandfather ने कहा यह ऐसे कबर जो कभी भी एक दूसरी को छोड़ करने जाते कुछ भी हो जाए हमेशा एक दूसरी का साथ देते है मार्टिन के friend ने उसे कहा यह सब चीज़े बहुत ही simple है इससे complicated मत करो जब गैवी लैरी के साथ थी तो कहता है मुझे मेरे business के लिए 3 months के लिए ज़रा travel करना पड़ेगा वो गैवी को भी उसके साथ आने के लिए कह रहा था गैवी इस पर सोचने वाली है लैरी कहता है कि एक्स बहुत ही perfect है गैवी को फिर से मार्टिन की याद आती है मार्टिन ने कहा था कि छोटी चोटी चीज़े होती है इनका अगर आप ध्यान रखे तो चीज़े beautiful हो जाती है रिलेशन्शिप में इनी चोटी बातों का ध्यान रखना चाहिए वो मार्टिन से फिर से बात करना चाहती थे आज राद लैरी के हाँ पार्टी थे इसी पार्टी में ब्लेक भी आई हुई है गैवी को लगा था कि ब्लेक और मार्टी ने दोनों intimate हुए थे इस बात की वज़े से वो बहुत ही अपसेट है और ब्लेक को इस पार्टी में नहीं देखना चाहती थे वो बहुत अपसेट होके इस बारे में उसने लैरी से बात की लैरी कहता है कि वो मेरी guest है उसे इस तरह से नहीं निकाल सकता गैवी अपसेट होकर वहाँ से चली गई एक दिन अचानक मार्टीन को अपनी ex-girlfriend का call आया वो उसे मिलना चाहती थी मिलने के बाद मार्टीन उसकी बेवी के लिए उसे congratulate कहता है वो कहती है कि मुझे बेवी होना यह मेरी life का बहुत ही beautiful part है वो मार्टीन से sorry कहती है उसने कहा हमारे relationship में मैंने सब चीजों को लेकर तुम्हें blame किया था miscarriage के बाद हम दोनों hurt थे इस तरीके से हमें नहीं act करना चाहिए था मार्टीन पोच्छता है क्या तुम खुश हो वो गहती कि हाँ पर इस तरीके से खुश होना यह उतना exciting भी नहीं है कभी-कभी उसे बोर भी होता है पर फिर भी उसे यही life चाहिए जिस तरीके से मार्टीन की life है थोड़ी सी excitement के लिए वो long term खुशी के बारे में कभी भी नहीं सोचता एक stable relationship में नहीं जाता इन सब चीजों से उसकी ex-girlfriend तंग आ गई थी और अब वो एक stable relationship में है वो कभी-कभी बोर लग सकती है पर फिर भी ultimately यही हमें खुशी देती है मार्टीन अकिला पढ़ चुका था उसे बहुत बुरा लगता है अगली दिन लैरी और गैवी फिर से बात करते है लैरी कहता है क्या तुम मेरे साथ आ रही हो गैवी कहती है कल राज हुआ क्या उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे लैरी कहता है कि तुम सिर्फ ज़रा out of control हो गई थी इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है वो गैवी को ज़्यादा सिर्यस ले नहीं लेता उसे लगता है कि गैवी किसी भी चीज़ को लेकर सिर्यस नहीं है इसी वज़े से हमेशा डेटिंग करती रहती है लैरी उसके साथ है क्योंकि उसे लगता है कि ये रिलेशन्शिप सिर्फ एक ट्रांजेक्शन है गैवी उसके साथ रहेगी इसके बदले में वो पुरा वर्ल उसे घुमाएगा ये सब बाते गैवी को सही नहीं लेगी गैवी उसे गहती है तुम जो बात करे हो इस सिर्फ तुमारे ले सही है वो इस तरीके से इस रिलेशन्शिप में नहीं रह सकती है लैरी की लाइफ फिगर राउट है उससे कोई भी चीज़ के बारे में वरी नहीं करनी है ये वी ने रेलाइस किया कि उसने अपनी लाइफ अब तक स्टार्ट भी नहीं की उसने रेलाइस किया है कि वो मार्टीन से बहुत प्यार करती है उसके साथ अपनी पूरी लाइफ स्पेंट करना चाहती है मार्टीन के पास आकर उसने कहा मुझे कुछ सिर्यस चाहिए जिसे मैं अपना मान सकूँ मुझे लगा था कि मुझे नहीं चाहिए पर मैं एक करना चाहती हूँ मुझे लगता है मैं अगर इस रेलेशनशिप में एफर्स डालूंगी तो सब कुछ सही हो जाएगा जब मैं तुमारे साथ थी तो हमारे रेलेशनशिप इसी मैजिक की तरह थी मार्टिन भी बहुत हर्ट था पर वो गैबी से ही प्यार करता है वो कहता है पहले हम जो भी कर रहे थे यह कुछ भी नहीं चलेगा गैबी भी इसके लिए मान जाती है गैबी को पता है उससे भी पहली तरह कुछ भी नहीं चाहिए मार्टिन कहता है हम दोनों इक दूसरे से बोर्ड हो जाएंगे कैबी कहती है फिर भी हम एक साथ रहेंगे हम अपने आपको याद दिलाते रहेंगे क्यों हमें एक साथ रहना है हमें एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं इन दोनोंने प्रॉमिस किया एक दूसरे को उनाय करेंगे फाइट करेंगे फिर भी हमेशा एक साथ ही रहेंगे क्योंकि प्यार के लिए हमें जगड़ना पड़ता है पर ultimately एक दुसरे का साथ ही सबसे important है इसे एक powerful message के साथ ये movie end हो जाती है इस movie की relationship इसकी settings ये शायद गलत लग सकती है पर behind the story अगर हमने इस बारे में सोचा तो ये बहुत powerful message ये movie देख करके अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आत रहे तो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे